जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है दोस्तों आज की इस क्लास में, आज की इस दोस्तों सुबह के करंट अफेयर्स में बहुत बहुत स्वागत है। तो अपनी क्लास दोस्तों शुरू होने वाली है, समुंदर में तैरने वाले हैं और वहां पे देखने वाले हैं कौन कौन से मोती दोस्तों हमारे एग्जाम का इंतजार कर रहे हैं और हमें दोस्तों उनको ढूंढ कर याद कर लेना है। और उन सबसे पहले दोस्तों आपके शरीर में, आपके दिमाग में जोश भरने के लिए एक लाइन में लिख के लेके आया हूं दोस्तों, याद करिए, पढ़िए इस लाइन को बार बार। हौसले के तरकश में कोशिश का तीर जिंदा रखो, हार जाओ सब कुछ जिंदगी में फिर भी जीतने की उम्मीद जिंदा रखो। दोस्तों इंपॉर्टेंट लाइन है, याद कर लो, बांध लो इसको अपने शरीर से। दोस्तों उम्मीद की किरण एक ऐसी होती है जिस पर दोस्तों दुनिया टिकी हुई है। अगर आपने विश्वास खत्म कर दिया तो दोस्तों कुछ भी दुनिया में नहीं कर पाएंगे। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा था कि आपका विश्वास किसमें है इस बात से फर्क नहीं पड़ता, फर्क इस बात से पड़ता है कि आपको विश्वास है कि नहीं। दोस्तों तो अपने ऊपर विश्वास रखिए, अपने कर्म पर विश्वास रखिए, सफलता आपके दोस्तों कदमों में आने वाली है, इंतजार कर रही है वो वहां बैठ के, बस आपको उस तक पहुंचना है और पहुंचने के लिए दोस्तों दौड़ना पड़ेगा, क्योंकि पूरी दुनिया दौड़ रही है और जहां दोस्तों आपकी स्पीड कम हुई, जहां आपने दौड़ना बंद किया, तो वो दुनिया आपको कुचल के दोस्तों निकल जाएगी। और उस कुचलने से बचने के लिए आप सभी के लिए यहां पर दोस्तों अपना ये जो है ये अपना दोस्तों यूपी पीसीएस का महापैक आपके लिए यहां पे लॉन्च किया गया है, ताकि आपकी उस दौड़ में कोई भी कमी दोस्तों ना रहे और आपकी स्पीड दुनिया में सबसे ज्यादा हो जाए। तो जुड़िए दोस्तों हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी के साथ जो आपको मिलेगी इस यूपी पीसीएस के महापैक में। जी हां दोस्तों, कुल मिला के आठ बैचेस आपको मिलेंगे, आठ प्रकार के दोस्तों यहां पे बैचेस मिलेंगे जिसमें आप तैयारी अपनी कर सकते हैं और दोस्तों अपने आप को जबरदस्त तरीके से तैयार कर सकते हैं। यूपी पीसीएस के लिए यहां पर आपको पूरा जीएस का फाउंडेशन बैच दोस्तों मिल रहा है, जिसमें पूरी जीएस आपको कराई जाएगी दोस्तों। सी सेट के साथ ही पूरी जीएस आपको तैयार कराई जाएगी हमारी एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा। दोस्तों जो भी लोग इस बार जून में एग्जाम देने वाले हैं बारह जून को, तो साठ दिन उनके पास लगभग लगभग बचे हैं। उन साठ दिन में दोस्तों किस प्रकार तैयारी करें दोस्तों कि अपना पूरा लेक्चर यहां पे सही हो जाए, पूरा अपना जो कोर्स है दोस्तों वो यहां पर सही हो जाए, तो उसकी तैयारी के लिए आपके पास मिशन यूपी पीसीएस का बैच है जो वो आपको इस यूपी पीसीएस के महापैक के अंदर दोस्तों मिलने वाला है। आप यूपी पीसीएस का महापैक को खरीदिए और आप इन आठों बैचेस को दोस्तों एक्सेस कर पाएंगे। जो लोग इस बार एग्जाम देने वाले हैं यूपी पीसीएस का वो दोस्तों लेंगे तो उनके लिए ये वाला बैच है, जो अगली बार दोस्तों एग्जाम देंगे उनके लिए ये बैच है। ये दोनों अलग अलग बैच भी आप परचेस करेंगे तो आपको बहुत महंगे पड़ेंगे, लेकिन यूपी पीसीएस के महापैक में आज दोस्तों बहुत ही ऑफर दोस्तों आपको मिला हुआ है, उसी ऑफर में ये बैच आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको सी सेट का यहां पे बैच मिलेगा, इसके अलावा जीएस फाउंडेशन का अलग से आपको बैच मिलेगा। और दोस्तों यूपी की जो जीके पूछी जाती है एग्जाम में उसका भी तोड़ यहां पर निकाल लिया है। हमारी फैकल्टीज के द्वारा तैयार किए गए वीडियो कोर्सेज हैं यहां पर जो आपको यूपी वीडियो का जीके पूरा कराएंगे।
और दोस्तों साथ ही साथ आपकी तैयारी अधूरी ना रह जाए, इस तैयारी को जबरदस्त करने के लिए आपको यहां पर पैंसठ टोटल टेस्ट भी दोस्तों मिलेंगे। पैंसठ टेस्ट का मतलब समझ लीजिए, एक टेस्ट में दोस्तों डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, तो पैंसठ का मतलब है कम से कम दस हजार क्वेश्चन की आप लोग दोस्तों प्रैक्टिस करेंगे। और यकीन मान लेना दोस्तों, अगर दस हजार क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लिया, इन दस हजार क्वेश्चन को कंठस्थ कर लिया, तो दुनिया में कोई भी ताकत दोस्तों ऐसा नहीं है जो आपके एग्जाम होने से रोक पाए। इस बैच को लेने का दोस्तों ये फायदा है। साथ में आपको एक पर्सनल दोस्तों सी सेट का बैच भी यहां पर मिल रहा है। और इसके अलावा दोस्तों जो यूपी में आर ओ ए आर ओ की वैकेंसीज आती हैं, उनके लिए तैयारी करने के लिए अलग से बैच यहां पर मिलेगा। कुल मिला के आठ बैचेस का आप एक्सेस कर पाएंगे अगर आप परचेस करते हैं यूपी पीसीएस का महापैक। आज केवल दोस्तों यह आपको मिल रहा है मात्र उन्नीस सौ निन्यानवे में। दोस्तों इतनी बड़ी डील, इतना बड़ा ऑफर दुनिया में दोस्तों कभी दोबारा नहीं मिलेगा। और जिंदगी की कहानी समझते रहना, जिंदगी मौके देती है लेकिन बहुत कम देती है, और मौका चूक गए तो दोबारा दोस्तों मौका जल्दी नहीं देती। तो उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए में आपको ये बैच मिल रहा है, इसको खरीदिए। दोस्तों यहां पर एक कोड का अगर आप इस्तेमाल करेंगे वाई फाइव जीरो एट, जो कि मैंने स्पेशली आप सभी के लिए बनवाया है, और इस कोड का अगर आप दोस्तों इस्तेमाल करेंगे तो ये दोस्तों रेट और कम हो जाएंगे। आपको मात्र आठ अठारह सौ उनतालीस दशमलव सात सात रुपए में ही ये कोर्स दोस्तों मिल जाएगा। तो इस कोड का इस्तेमाल कीजिए, पैसे को भी बचाइए और तैयारी भी जबरदस्त कीजिए। इकोनॉमी और करंट अफेयर का जो खंबा है वो दोस्तों मेरे पास रहेगा और उसमें आपको बाहुबली बनाने का पूरा विश्वास दोस्तों मैं दिलाता हूं। बस मुझ पे विश्वास रखिए और मेरे साथ जुड़े रहिए। इकोनॉमी और करंट अफेयर में दोस्तों कोई परेशानी कहीं से कहीं तक आपको नहीं होने देंगे और आपको खुद में विश्वास जनरेट करके देंगे कि आपको खुद लगेगा कि हाँ हमने अब इकोनॉमी और करंट अफेयर दोस्तों पढ़ लिया है। तो इस बैच को ज्वाइन कीजिए दोस्तों, मात्र पांच रुपए प्रतिदिन का खर्चा आएगा अगर आप ये वाला बैच लेते हैं। अट्ठारह सौ चालीस रुपए अगर आप खर्च करेंगे बारह सौ बारह महीनों के लिए, तो इसका मतलब है लगभग लगभग पांच रुपए का दोस्तों खर्चा आपका प्रतिदिन का आएगा, जिसमें एक छोटे से बच्चे की दोस्तों आइसक्रीम आती है। उस रेट में आपको यूपी पीसीएस की यहां पे तैयारी करा रहे हैं। तो इसको दोस्तों तुरंत यहां पर ज्वाइन कर लीजिए। और दोस्तों साथ ही साथ अपनी जो upsc adda की एप्लीकेशन है इसको भी दोस्तों आप लोग यहां पर डाउनलोड कर लीजिए। यहां पर भी दोस्तों आपकी तैयारी के लिए बहुत ही जबरदस्त चीजें आपके लिए यहां पर अवेलेबल हैं। अगर बात करें तो free P D F notes available हैं जो हमारी एक्सपर्ट टीम के द्वारा बनाई गई हैं। साथ ही साथ करंट अफेयर से अपडेट के लिए आपको यहाँ पे करंट अफेयर्स अपडेट हैं। इसके अलावा बहुत सारी लाइव क्लासेस हैं, मॉक टेस्ट हैं, बुक्स हैं और दोस्तों बहुत सारी फ्री क्विजेस हैं जो आपकी तैयारियों को धार देंगी। तो इनको भी यहाँ पर ज्वाइन करिए। और साथ ही साथ दोस्तों आप में से जितने भी लोग हैं जिन्होंने अभी तक दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो तुरंत दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। upsc adda twenty four seven एक यूट्यूब चैनल है जिस पर आप ये वीडियो देख रहे हैं, तो इसको सब्सक्राइब करिए। बेल आइकन को प्रेस करने का फायदा यह होगा कि जैसे ही हम में से कोई भी धुरंधर यहां पे प्रकट होगा तुरंत आपको जानकारी मिल जाएगी, तुरंत आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन आ जाएगा और तुरंत आप लोग उस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आप दोस्तों बिल्कुल भी पीछे नहीं रहेंगे।
तो ये जानकारी दोस्तों देने के बाद शुरुआत करेंगे आज की क्लास की। और पहला पॉइंट दोस्तों यहां पर देखेंगे गोलान हाइट्स। दोस्तों ये गोलान हाइट्स दोस्तों न्यूज में है, समझ लीजिए यहां से कैसे क्वेश्चन आएगा। सीधा क्वेश्चन पूछ सकता है कि गोलान हाइट्स कहां पर है दुनिया में दोस्तों, तो वो क्वेश्चन यहां पे पूछ सकता है क्या है और क्यों इंपॉर्टेंट है, जरा इसकी बात समझिए। तो दोस्तों एक प्रकार का ये रॉकी प्लेट्यू है, एक प्रकार का क्या है ये रॉकी प्लेट्यू है दोस्तों, जो अठारह सौ किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ है। और ये दोस्तों इजराइल और सीरिया के बॉर्डर के बीच में दोस्तों है, जो कि साउथ वेस्टर्न सीरिया में दोस्तों पड़ता है। लेकिन दोस्तों इस गोलान हाइट पर क्या किया था इजराइल ने उन्नीस सौ सड़सठ के विवाद में ही दोस्तों कैप्चर कर लिया था, यानी इस गोलान हाइट को इजराइल ने अपने दोस्तों संज्ञान में ले लिया था, अपने दोस्तों अधिकार क्षेत्र में इसको ले लिया था दोस्तों, ये आप लोग यहां पर याद रखिएगा। अब दोस्तों यहां पर अगर बात करें तो यूरोपियन यूनियन ने भी अभी इसकी पोजीशन को लेकर दोस्तों कहा है, इसकी पोजीशन को लेकर कहा है दोस्तों कि वो अनचेंज रहेगी, यानी it did not recognise Israeli sovereignty over the area, यानी इजराइल की जो अधिकार है वो मानने से यूरोपियन यूनियन ने वहां पर मना कर दिया है और इसी वजह से ये दोस्तों दोबारा से न्यूज में आ गया है। हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट ये है कि गोलान हाइट दोस्तों कौन से देश में है, तो इजराइल और सीरिया के बॉर्डर पर दोस्तों है, जिस पर इजराइल ने कब्जा कर लिया था, उसकी मान्यता को यहां पर मानने से दोस्तों मना कर दिया है यूरोपियन यूनियन ने। इसके अलावा अगर बात करें तो अरब लीग जो है दोस्तों, जिसको सस्पेंड कर दिया गया था सीरिया से दोस्तों दो हज़ार ग्यारह में, और उसके बाद दोस्तों उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने भी कहा है the move is completely beyond the international law. उन्होंने भी यही कहा है कि ये जो दो चीज है दोस्तों ये अंतर्राष्ट्रीय कानूनों की सीमा से बाहर की चीज है, यानी इन्होंने भी दोस्तों यहां पर वही बात कही है जो यूरोपियन यूनियन यहां पे कहता है। इसके अलावा बात करें दोस्तों इजिप्ट जो है यानी मिस्र देश जो है, जिसने इजराइल के साथ दोस्तों पीस किया था, पीस समझौता यानी शांति समझौता किया था उन्नीस सौ उन्यासी में, उन्होंने भी दोस्तों क्या किया है, गोलान को सीरियन टेरिटरी ही दोस्तों यहां पर कंसीडर किया है। और इंडिया ने भी दोस्तों क्या किया, इंडिया का जो रुख है वो भी दोस्तों यही है कि गोलान हाइट जो है वो इजरायली टेरिटरी दोस्तों मानने से मना कर दिया है और कहा है कि इजराइल को गोलान हाइट सीरिया को लौटा देना चाहिए। ये दोस्तों यहां पे भारत का रुख भी यहां पर रहा है, इस बात को ध्यान रखिए। बस इसीलिए ये गोलान हाइट जो है दोस्तों वो न्यूज में यहां पर बन गया है। अगली न्यूज की बात करें दोस्तों तो ये है वर्नाकुलर इनोवेशन प्रोग्राम, इसकी भी बात समझ लीजिए। अटल इनोवेशन मिशन शुरू किया गया था, जी हां, अटल इनोवेशन मिशन शुरू किया गया था हमारे नीति आयोग के द्वारा। मकसद था हमारे बच्चों के बीच में इनोवेशन आइडियाज को दोस्तों लेके आना, हमारे बच्चों के दिमाग में इनोवेशंस के लिए क्या करना, अट्रैक्शन जनरेट करना, ताकि हमारी आगे आने वाली पीढ़ी क्या करे, इनोवेटिव आइडियाज के साथ काम करे और भारत को रिसर्च में दोस्तों आगे लेके जाए, भारत को नई टेक्निक के सामने आगे लेकर जाए। इस मामले के लिए हमने अटल इनोवेशन मिशन शुरू किया था और इसी अटल इनोवेशन ने क्या किया है, अभी वर्नाकुलर इनोवेशन प्रोग्राम दोस्तों यहां पर शुरू किया है नीति आयोग के माध्यम से।
क्या होगा, मकसद क्या है? To lower the language barrier in the field of innovation and entrepreneurship. दोस्तों याद करिए, हमारे देश में सबसे बड़ी समस्या क्या है? भाषा हमारी सबसे बड़ी समस्या है। हमारे देश में जो हायर एजुकेशन है, जो रिसर्च एजुकेशन है, वो किसमें मिलती है? मुख्यतः दोस्तों अंग्रेजी भाषा में दी जाती है। अब यहां पर बोलने वाली भाषाएं और बोलियां बहुत सारी हैं और इसी वजह से हमारे बच्चों को दोस्तों पढ़ने में बहुत प्रॉब्लम होती है, क्योंकि भाषा का बैरियर वहां पे आ जाता है। तो हमारा जो वर्नाक्यूलर दोस्तों प्रोग्राम है, इसका मकसद यही है कि जो लैंग्वेज बैरियर है इसको कम किया जाए, ताकि हमारे देश में इनोवेटिव आइडियाज दोस्तों बढ़ें और एंटरप्रीन्योरशिप यहां पे बढ़ाई जाए। यही दोस्तों मकसद के साथ ये वर्नाक्यूलर इनोवेशन प्रोग्राम दोस्तों शुरू किया गया है। क्या करेगा ये? इनोवेटर्स को इनेबल करेगा एंड एंटरप्रेन्योर्स को भी देगा access to have innovation ecosystem in the twenty second schedule languages. यानी संविधान की जो बाईस भाषाएं हैं, उन बाईस भाषाओं में से किसी भी भाषा में इनोवेटिव और एंटरप्रेन्योरशिप को दोस्तों इंकरेज करेगा, उनको वहां पर दोस्तों एलिजिबल करेगा कि वो बाईस भाषाओं में से किसी का भी प्रयोग यहां पर कर सकते हैं। तो इस न्यूज को आप लोग यहां पर ध्यान रखिए अपने एग्जाम के लिए। कैसे होगा इसका इंप्लीमेंटेशन? तो दोस्तों ए I am यानी अटल इनोवेशन मिशन जो है वो दोस्तों आइडेंटिफाई करेगा और ट्रेनिंग देगा किसको? एक वर्नाक्यूलर टास्क फोर्स को। जो टास्क फोर्स जो होगी वो बाईस शेड्यूल्ड लैंग्वेज में दोस्तों बनी हुई होगी। हर एक लैंग्वेज की अपनी एक टास्क फोर्स होगी। और उसके बाद क्या होगा, ये लिंग्विस्टिक बैरियर दोस्तों यहां पर क्या करेंगे, इनको बताएंगे, empowering the innovators in the farthest part of the country, यानी जो अपने देश के दूर दराज के इलाके हैं वहां पर दोस्तों लिंग्विस्टिक लोगों को पहुंचाकर वहां पे भाषा के बैरियर को दोस्तों खत्म करने का प्रयास यहां पर किया जाएगा। तो ये अच्छा मिशन एक शुरू किया गया है, नाम याद करिए वर्नाक्यूलर इनोवेशन प्रोग्राम दोस्तों इसको यहां पे कहा गया है। चलिए अगली बात करते हैं दोस्तों, अगली न्यूज की तरफ बढ़ जाते हैं। पामकिन दोस्तों ये न्यूज है, पालकिंग दोस्तों ये न्यूज है। ये क्या न्यूज है जरा समझिए। एक तितली का नाम है दोस्तों ये पामकिन क्या है, एक प्रकार की तितली का नाम है दोस्तों, जो तमिलनाडु में पहली बार दोस्तों देखी गई है। जी हां, तमिलनाडु में दोस्तों इसको पहली बार देखा गया है। पामकिन नाम की जो बटरफ्लाई है, तितली है, जिसका वैज्ञानिक नाम दोस्तों है अमाथुसिया फिलिटिपस। ये दोस्तों इसका क्या है, इसका क्या है, एक वैज्ञानिक नाम है। इसी को तमिलनाडु में दोस्तों पहली बार देखा गया है। तीन सौ इक्कीसवीं प्रजाति हो गई है जो दोस्तों तमिलनाडु में फाइंड आउट हुई है तितलियों की। जी हां, तितलियों की तीन सौ इक्कीसवीं प्रजाति है जो दोस्तों तमिलनाडु में फाइंड आउट हुई है among the fifteen hundred species in India. Bharat में अगर बात करें तो तितलियों की कुल मिला के पंद्रह सौ दोस्तों यहां पर क्या है, पूरी जातियां हैं, और उनमें से दोस्तों तीन सौ इक्कीसवीं जाति है जो तमिलनाडु में हमें दोस्तों यहां पर दिखाई दी है पहली बार। नाम है इसका क्या बे, नाम है इसका दोस्तों यहां पर क्या, पामकिन।
अब दोस्तों अगर बात करें तो सबसे पहली बार जब इसे देखा गया था तो ब्रिटिश साइंटिस्ट थे एच एस फर्ग्यूसन, उन्होंने अठारह सौ इक्यानवे में इसको देखा था। और दोस्तों इसके बाद अगर बात करें तो दो हज़ार सात में इसको फिर दोबारा देखा गया, ठीक है ना, दो हज़ार सात में दोबारा देखा गया। उससे पहले अठारह सौ इक्यानवे में जो ब्रिटिशर्स थे उनके द्वारा दोस्तों क्या किया गया था, इसको यहां पर देखा गया था। यह पूरी बात आपको यहां पर समझ में अब यहां पर आ रही है। चलिए तो अगली बात दोस्तों यहां पे करते हैं, पाम किंग के बारे में ही एक बात कर लेते हैं। अगर पामकिन की दोस्तों हम लोग बात करें तो यहां पर देखिए इसकी जो फैमिली है वो कौन सी है, निम्फेलिडे फैमिली है दोस्तों। निम्फेलिडे फैमिली से ये बिलोंग करती है। और दोस्तों मुख्यतः कहां पे होती है, पाम ट्री, कोकोनट ट्री और कैलेमस वैरायटी के प्लांट पे जो होते हैं वहां पर दोस्तों रहती है। इस तरह के प्लांट्स पर दोस्तों इसको देखा यहां पर जाता है, ये आप लोग यहां पर ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ अगर बात करें तो ब्राउन कलर की होती है, डार्क बैंड दोस्तों इसकी बॉडी पर होते हैं जो उसकी बॉडी को दोस्तों रिकल्सिव और मोस्टली रेस्टिंग बनाते हैं दोस्तों शेड्स के रूप में। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें तो ये दोस्तों क्या है, इसको स्पॉट करना बहुत मुश्किल होता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों वुड कलर की होती है, यानी लकड़ी के कलर की दोस्तों ये होती है, इसीलिए इसको पहचानना और इसको दोस्तों ध्यान रखना बड़ा मुश्किल खेल हो जाता है। फिर भी दोस्तों हमारे विजिटर जो थे उन्होंने पहचान लिया और तमिलनाडु में पहली बार दोस्तों इस तितली को यहां पर देखा गया है। मुख्यतः कहां मिलती है तितली वो भी आप देखिए तो मुख्यतः India, Myanmar, China, peninsular Malaysia और थाईलैंड में दोस्तों ये देखी गई है। इसके अलावा दोस्तों इंडोनेशिया में भी दोस्तों देखी गई है और फिलीपींस में भी दोस्तों इसको देखा गया है। इन इलाकों में दोस्तों ये तितली पाई जाती है जो अभी दोस्तों तमिलनाडु में पहली बार यहां पर देखी गई है। ये आपको यहां पर थोड़ी बातें ध्यान में रख लेनी है। दोस्तों एक बार फिर से मैं यहां पे बता दूं आपको, ये यूपी पीसेस का महापैक है दोस्तों, इसको लेना मत भूलना। बार बार याद दिला रहा हूं क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप ये पैक खरीदें दोस्तों। आप सभी के साथ दोस्तों मेरी भावनाएं जुड़ी हुई हैं, आप सभी का एग्जाम क्लियर होगा तो उसमें कहीं ना कहीं दोस्तों मेरी खुशी भी यहां पर होगी, क्योंकि यहां पर दोस्तों अगर मेहनत की जा रही है तो वो सब आपके लिए की जा रही है। और मैं दिल से चाहता हूं कि आप सभी का एग्जाम निकले, आप सभी अधिकारी बने दोस्तों, क्योंकि बनेंगे आप अधिकारी, लेकिन दोस्तों जलवा दोस्तों जो होगा उसमें हमारी टीम का भी थोड़ा सा होगा। बस यही खुशी है दोस्तों, इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि बार बार ये मौका लीजिए, जिंदगी मौके दोस्तों बार बार नहीं देती है। उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए का ये बैच आपको मिल रहा है केवल, जिसमें आठ प्रकार के आप बैच एक्सेस कर पा रहे हैं। और इसमें भी अगर ये कोड आप यूज कर लेंगे फाइव जीरो एट, तो आपको दोस्तों ये बैच यहां पर मात्र अठारह सौ उनतालीस दशमलव सात सात रुपए का पड़ जाएगा। तो इसको दोस्तों याद कीजिए, पांच रुपए प्रतिदिन आपका खर्चा आएगा अगर आप दोस्तों ये बैच यहां पर यूज करते हैं, इसको लेते हैं। तो इसको दोस्तों जरूर लीजिए, अपनी तैयारियों के लिए इसको जरूर दोस्तों शामिल कीजिए अपने कोर्स में।
चलिए अगले क्वेश्चन की बात करिए दोस्तों, इजराइल का एक लेजर डिफेंस सिस्टम फेमस हो रहा है। जी हां, इजराइल का जो लेजर मिसाइल डिफेंस सिस्टम है वो दोस्तों फेमस हो रहा है। इजराइल का नाम सुनते ही दोस्तों अच्छे अच्छों की रूह कांप जाती है, क्योंकि इजराइल वो देश है जो मात्र अस्सी लाख जनसंख्या वाला देश है और दोस्तों अपने जो प्रदेश है मणिपुर, मणिपुर से भी दोस्तों छोटा देश है। अपना जो मणिपुर है, जो अपने नॉर्थ ईस्ट में मणिपुर छोटा सा प्रदेश है, उस मणिपुर से भी छोटा है दोस्तों अपना जो इजराइल है। लेकिन इस छोटे से देश की दोस्तों कहानी इतनी जबरदस्त है कि अच्छे अच्छे देश और बड़े बड़े देश दोस्तों इससे खौफ खाते हैं, क्योंकि इसका डिफेंस सिस्टम इतना जबरदस्त है। और उसी श्रेणी में दोस्तों इजराइल ने क्या किया है, अपने नए लेजर मिसाइल डिफेंस सिस्टम का अभी क्या किया है, टेस्ट फायर किया है, यानी सक्सेसफुली इसको टेस्ट कर लिया है दोस्तों। New laser missile defence system दोस्तों याद कर लीजिए, एंटी टैंक मिसाइल को भी मार गिराएगा, मोर्टार्स को मार गिराएगा, रॉकेट्स को मार गिराएगा, इन सब चीजों को दोस्तों ये लेजर मिसाइल सिस्टम मार गिराएगा। आप सभी को ध्यान होगा अभी कुछ दिन पहले जब फलस्तीन के लड़ाकों ने इजराइल पर कम से कम चार हज़ार रॉकेट छोड़ दिए थे, line by line line by line जब रॉकेट छोड़े थे तो चार हज़ार रॉकेट्स को इजराइल के जो डिफेंस एयर डिफेंस था उसका नाम था आयरन डोम, उसने ही दोस्तों क्या कर दिया था, नाकामयाब कर दिया था। चार हज़ार के चार हज़ार रॉकेट दोस्तों इस आयरन डोम डिफेंस सिस्टम ने तबाह कर दिए थे, इनको दोस्तों बिल्कुल ही बर्बाद कर दिया था। इसीलिए इजराइल का air defence system Iron Dome भी बहुत फेमस हुआ था। अब दोस्तों आयरन डोम की जगह नया आ गया है आयरन बीम। जी हां, जो इजराइल का लेजर एयर डिफेंस सिस्टम है, इसमें से क्या निकलेगी, मिसाइल नहीं निकलेगी, बल्कि दोस्तों यहां से लेजर निकलनी है और वो लेजर दोस्तों इन सभी को यहां पर तबाह करके छोड़ेगी। ठीक है, यहां पे ध्यान रखना है आयरन बीम इसका नाम होगा, जो इजराइल का लेजर मिसाइल डिफेंस सिस्टम दोस्तों यहां पर होगा। इस पूरी बात को आप लोग यहां पर याद कर लीजिए, ये पूरी बात दोस्तों आपके काम में यहां पर आने वाली है। क्या करेगी ये, interceptions are silent, they are invisible. यानी दोस्तों जब भी हम मिसाइल छोड़ते हैं तो मिसाइल तो क्या करती है, एक आवाज पैदा करती है, ठीक है, लेकिन यहां से जब ये लेजर जाएगी तो ये लेजर दोस्तों बिल्कुल भी आवाज पैदा नहीं करेगी और साइलेंटली दोस्तों अपने दुश्मन को मारेगी। इसीलिए ये बहुत ज्यादा खतरनाक हो जाती है, क्योंकि ये दोस्तों दिखाई भी नहीं देगी। ये आप लोग यहां पर ध्यान करिएगा। क्या करेगी, सीधे सीधे using the directed energy weapon, सीधे सीधे दोस्तों एनर्जी को ये डिप्लॉय करती है, सीधे एनर्जी को ये छोड़ती है लेजर की फॉर्म में, और इसीलिए दोस्तों can go a long way in the providing aerial defence. लंबे दूरी तक दोस्तों ये जा सकती है और एरियल डिफेंस को यहां पर प्रोवाइड कर सकती है। तो ऐसा जबरदस्त दोस्तों सिस्टम इजराइल ने बना लिया है। जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए इजराइल के पी एम का नाम दोस्तों क्या है। जल्दी से कमेंट करके मुझे बताइए कि इस समय इजराइल के दोस्तों पी एम कौन से है।
बाकी लोग इजराइल की करेंसी और इजराइल की कैपिटल जरा कमेंट करके मुझे बताओ कि इजराइल की कैपिटल क्या है और इजराइल की करेंसी दोस्तों क्या है, जल्दी से बताइए। आतिया खान जी, ठीक है, अंजल सिंह जी, सभी लोग बताइए, जल्दी से बताइए। बहुत ही बढ़िया, सभी के मुझे कमेंट मिल रहे हैं दोस्तों, जल्दी से बताइए। और दोस्तों अगर ये सेशन आपको पसंद आ रहा हो तो इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मैंने कल ही कहा था, फिर से कह रहा हूं कि जो दोस्तों ये युग चल रहा है ना, ये कलयुग है। इसमें हम टीचर्स की जो दिल की धड़कन है, तो हमारी दिल की धड़कन दोस्तों सही तरीके से तब तक चलती है जब तक ये लाइक और शेयर दोस्तों मिलते रहते हैं। हमारा बी पी और शुगर दोस्तों तब तक नॉर्मल रहता है जब तक लाइक और शेयर मिलते रहते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं स्वस्थ रहूं और डेली आपको करंट अफेयर पढ़ाता रहूं, तो मेरे दोस्तों बी पी और दोस्तों उसका ख्याल करिए और यहां पर लाइक का बटन दोस्तों दबाते जाइए ताकि मेरा बी पी जो है वो बिल्कुल दोस्तों सही रहे। चलिए तो दोस्तों इजराइल की बात करें तो निफ्ताली बेनेट इस समय क्या है, अपने इजराइल के प्राइम मिनिस्टर हैं। और दोस्तों यहां की करेंसी की बात करें तो न्यू शेकल यहां की करेंसी है और यरूशलेम दोस्तों यहां की क्या है, राजधानी है। इस बात को आप लोग यहां पर ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। उत्तराखंड दोस्तों लॉन्च कर रहा है हिम प्रहरी नाम की दोस्तों एक यहां पे सभा। जी हां, हिम प्रहरी नाम की एक दोस्तों स्कीम यहां पर शुरू की है उत्तराखंड ने, जो यहां पर दोस्तों यंगस्टर्स और एक्स सर्विसमैन के लिए हैं, यानी पुराने लोग जो सेना में थे अब रिटायर हो चुके हैं, उन दोस्तों लोगों के लिए यहां पर सीमा प्रहरी, हिम प्रहरी के रूप में दोस्तों यहां पर क्या किया है, एक योजना शुरू कर दी है। क्यों करी है जरा समझिए दोस्तों। उत्तराखंड में भी देखा गया कि जो बॉर्डर इलाके हैं, जो सीमावर्ती इलाके हैं, वहां से लोगों का पलायन दोस्तों बहुत तेजी से हो रहा है। वहां से लोग पलायन करके अंदर के इलाकों में दोस्तों आ रहे हैं और वो सारे जो बॉर्डर इलाके हैं वो बिल्कुल खाली होते जा रहे हैं। इसी बात से घबराकर, इसी बात से परेशान होकर और उनका पलायन रोकने के लिए अभी उत्तराखंड ने तो क्या किया है, हिम प्रहरी नाम की योजना शुरू की है, जिसमें मकसद क्या है, priority settling ex serviceman in the areas of bordering state the, समझ गए, यानी जो भारत, जो अपने उत्तराखंड के जो बॉर्डर स्टेट हैं, यानी जो अपने बॉर्डर इलाके हैं, जो सीमावर्ती इलाके हैं, वहां पर इन एक्स सर्विसमैन को सेटल किया जाएगा। ये दोस्तों स्कीम का मुख्य मकसद है। इसका मकसद यही है कि पलायन को रोका जाए और वहां पर जो हमारे एक्स सर्विसमैन है उनको पूरी तरीके से सेटल किया जाए, ताकि वहां के लोगों में भी एक दोस्तों विश्वास पैदा हो और पलायन की जो घटनाएं हो रही हैं वो पलायन दोस्तों वहां से ना होने पाए। ये दोस्तों यहां पर देखा जाना बहुत जरूरी हो जाता है, ठीक है ना। यहां पे ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा। कैसे करेंगे, उत्तराखंड की जो गवर्नमेंट है वो दोस्तों यहां पे ऑपरेशन में सहायता करेगी, साथ में यूनियन गवर्नमेंट जो है वो दोस्तों इंप्लीमेंटेशन में सहायता करेगी। जो बॉर्डर इलाके हैं उसमें दोस्तों इनको सेटल करने की प्रयास पूरे यहां पर किए जा रहे हैं। ये बात दोस्तों आप ध्यान रखिए।
साथ ही साथ क्या करेगी, stopping the migration of the people from Uttarakhand, यानी जो भी उत्तराखंड से माइग्रेशन हो रहा है, यानी लोग वहां से छोड़ छोड़ के भाग रहे हैं, जा रहे हैं, उनको वहां पर रोकना, उनको वहां पर सेटल करना, उनको सारी सुविधाएं वहां पर प्रोवाइड कराना, यही दोस्तों काम यहां पर किया जाना है। तो इस बात को थोड़ा सा आप यहां पे ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट दोस्तों यहां पर यह न्यूज हो जाती है आप सभी के लिए। साथ में दोस्तों अगर देखें तो यहां पर पांच दशमलव चार पांच करोड़ रुपए का खर्चा भी यहां पर आएगा। इस खर्चे के साथ ही दोस्तों जितने भी हमारे एक्स सर्विसमैन हैं उनको दोस्तों वहां पे सेटल किया जाएगा और साथ में जो माइग्रेशन है उसको भी यहां पर दोस्तों रोका जाएगा। तो ये खास न्यूज दोस्तों आप सभी को यहां पर ध्यान रखनी है। उत्तराखंड की बात आई है तो यहाँ पे चीफ मिनिस्टर अभी नए नए दोस्तों बने हैं पुष्कर सिंह धामी, अभी इनकी सरकार दोस्तों दोबारा से बनी है, इससे पहले भी दोस्तों यही थे पी एम। उत्तराखंड कैपिटल की बात करें देहरादून है दोस्तों, जो ठंड की कैपिटल है यानी विंटर्स कैपिटल है। और अगर बात करें गैरसैंण दोस्तों तो समर की कैपिटल हो जाती है। उत्तराखंड के गवर्नर की बात करें तो लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह जो है वो दोस्तों यहां पर उत्तराखंड के समय गवर्नर हैं, ये आप लोग ध्यान रखिए। अब जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए कि उत्तराखंड की सीमा किन किन देशों से मिलती है और किन किन प्रदेशों से मिलती है। भारत में किन किन प्रदेशों से उत्तराखंड की सीमा मिलती है और दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय रूप से उत्तराखंड की सीमा किन किन देशों से मिलती है। जल्दी से जरा मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिए, बहुत ही जल्दी कमेंट सेक्शन में इसका आंसर मुझे दे दीजिए। जिन लोगों ने नक्शा देखा होगा वो इसका आंसर बहुत ही तेजी से बता पाएंगे, तो जल्दी से मुझे जरा बता दीजिए क्या इसका आंसर यहां पे होगा। उत्तराखंड की सीमा अंतरराष्ट्रीय रूप से किससे लगती है और दोस्तों क्षेत्रीय यानी जो अपने राज्य हैं उनमें से कौन कौन से राज्य ऐसे हैं जो उत्तराखंड की सीमा से दोस्तों लगते हैं, जल्दी से मुझे दोस्तों बताइए, तेजी से आंसर दीजिए इसका। कमेंट मुझे मिल रहे हैं सभी के। चलिए अंजल सिंह जी, दुर्गेश जी, विद्या त्रिवेदी जी, बताइए तेजी से। चलिए बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही दोस्तों कह रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर की बात कर रहे हैं। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों, अगली बात कर लेते हैं। अगली बात यहाँ पे दोस्तों ऑरलेंस मास्टर्स की है। जी हां दोस्तों, ऑरलेंस मास्टर ये एक प्रतियोगिता दोस्तों हुई है जिसमें इंडियन जो शटलर हैं जिनका नाम है दोस्तों मिथुन मंजूनाथ, वो दोस्तों यहां पर सिल्वर मेडल जीत गए हैं। जी हां, जो अपने मिथुन मंजूनाथ हैं उन्होंने दोस्तों यहां पर ऑरलेंस मास्टर में अभी सिल्वर मेडल जीता है। ये भारतीय दोस्तों बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, यानी भारतीय शटलर हैं जिन्होंने ये प्रोग्राम दोस्तों में सिल्वर मेडल जीता है। ऑरलैंड मास्टर में जो मिथुन मंजूनाथ हैं इन्होंने दोस्तों मेंस सिंगल में सिल्वर मेडल यहां पर जीत लिया है, ये आप लोग ध्यान रखिए। उनतीस मार्च से लेकर तीन अप्रैल तक ये प्रतियोगिता हुई थी जो फ्रांस के ऑरलैंस में दोस्तों हुई थी, इस बात को आप ध्यान रखिएगा।
और खास बात दोस्तों ये है कि हमारे जो मिथुन मंजुनाथ हैं, इनकी ऑल वर्ल्ड में अगर रैंक देखी जाए तो सेवेंटी नाइन्थ नंबर के ये खिलाड़ी हैं, जिन्होंने दोस्तों अगर फाइनल में हार ली है तो हार किससे गए हैं वो बत्तीस नंबर के, यानी बत्तीसवीं रैंक खिलाड़ी हैं, उनका नाम है टोमा जूनियर पोपोव। इनसे दोस्तों वो हार गए हैं, जो फ्रेंच के ही हैं, यानी फ्रांस के खिलाड़ी हैं टोमा जूनियर पोपोव, इनसे दोस्तों वो हार गए हैं, बत्तीसवीं रैंक के खिलाड़ी थे, तो इनसे हार कर इनको सिल्वर मेडल दोस्तों यहां पर मिला है और गोल्ड मिला है टोमा जूनियर पोपोव को। तो ये आप लोग याद रखिए। ऑर्लेंस मास्टर दोस्तों दो हज़ार बाईस की प्रतियोगिता में जो फ्रांस में हुई थी, उसमें भारतीय शटलर दोस्तों जीत गए हैं, जिनका नाम है मिशन मंजुनाथ, यानी मिथुन मंजुनाथ दोस्तों उनका नाम है। साथ में दोस्तों इसी प्रतियोगिता में जो डबल्स हुआ था, जो वुमेन्स डबल्स हुआ था, उसमें भी हमारी जो शिखा गौतम हैं और दोस्तों अश्विनी भट्ट हैं, इनको दोस्तों ब्रॉन्ज मेडल यहां पर मिला है। तो ये भी आप ध्यान रखिए, मेंस सिंगल में मिथुन मंजुनाथ ने सिल्वर जीता और वुमेन्स डबल में हमारी अश्विनी भट्ट और दोस्तों शिखा गौतम ने क्या जीता है यहां पर, ब्रॉन्ज मेडल यहां पर जीत लिया है। तो इस बात को यहां पर थोड़ा ध्यान रखिए, ये बात दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, अपने एग्जाम में दोस्तों बनने लायक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। एक और छोटी सी न्यूज दोस्तों आप सभी के लिए है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो न्यूज है दोस्तों इंडियन एयरफोर्स और आई I T Madras से संबंधित। जी हां, Indian Institute of Technology Madras और दोस्तों आई ए एफ यानी इंडियन एयरफोर्स, इन दोनों ने क्या किया है दोस्तों, अभी एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी एक एम ओ you sign किया है, जिसमें दोस्तों क्या होगा, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट और finding the indigenous solution for the sustenance of the various weapon system, यानी विभिन्न जो हमारे हथियार तंत्र हैं, विभिन्न जो हमारे वेपन सिस्टम है दोस्तों, उन सभी के लिए तकनीक के निर्माण के लिए दोस्तों यहां पर बात की गई है। यानी भारतीय जो वायुसेना है वो आई I T Madras के साथ मिलकर विभिन्न हथियारों की दोस्तों तकनीक का निर्माण करने पर जोर देगी, तकनीक के विकास पर जोर देगी, और उसके लिए दोस्तों सहयोग के लिए यहां पर पूरा मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी एम ओ यू दोस्तों यहां पर साइन हुआ है। इस बात को आप लोग यहां पर ध्यान रख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों बात यहां पर हो गई है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों, अगली न्यूज की तरफ बढ़िए। अगली न्यूज है India will host the street child cricket world cup in twenty twenty three दोस्तों। जी हां, दो हज़ार तेईस, जी हां दोस्तों दो हज़ार तेईस एक मुख्य वर्ष रहने वाला है, क्योंकि दो हज़ार तेईस में दोस्तों भारत जी ट्वेंटी की भी पहली बार होस्ट करने जा रहा है मीटिंग। जी हां दोस्तों, जी ट्वेंटी की जो मीटिंग होगी दो हज़ार तेईस में, उसका भी होस्ट भारत पहली बार बनेगा। तो वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट वर्ष रहने वाला है हमारे लिए जी ट्वेंटी, वो सॉरी दो हज़ार तेईस में जी ट्वेंटी की भारत होस्टिंग करने वाला है मीटिंग की। और तेईस में यानी दो हज़ार तेईस में दोस्तों भारत जो है वो street child cricket world cup भी दोस्तों अपने देश में कराने वाला है, ये भी आप लोग यहां पर ध्यान रखिए। तो कौन कौन शामिल होगा इस वर्ल्ड कप को कराने वाला, कौन कौन है? चिल्ड्रन इंडिया दोस्तों है, सेव the children India जो है वो कैंपेन है, और साथ में दोस्तों जो स्ट्रीट चाइल्ड यूनाइटेड है, ये दोस्तों दोनों लोग मिलकर क्या करा रहे हैं, ये street child world cricket cup करा रहे हैं दोस्तों, जो भारत में खेला जाएगा।
कुल मिलाकर बाईस टीम दोस्तों यहां पर आने वाली हैं, सोलह कंट्रीज से आने वाली हैं दोस्तों अगले वर्ष भारत में। जी हां, सोलह देशों से कुल मिलाकर बाईस दोस्तों टीमें जो हैं वो इस कप में भाग लेने के लिए आ रही हैं और अगले साल दोस्तों क्या करेंगी, ये इस कप में दोस्तों भाग लेंगी जो भारत में दोस्तों खेला जाने वाला है। अब दोस्तों अगर पार्टिसिपेंट्स की हम लोग बात करें तो कौन कौन से देशों से यहां पर आने वाले हैं खिलाड़ी, जरा एक बार देखिए। तो अगर हम बात करें यहां पर Bangladesh, Bolivia, Brazil, Burundi, England, Hungary, Mauritius, Mexico, Nepal, Rwanda, South Africa, Sri Lanka, Tanzania, Uganda और जिम्बाब्वे, इन सभी देशों से दोस्तों खिलाड़ी जो है वो यहां पे आने वाले हैं। इन सभी देशों से जो टीमें हैं वो दोस्तों हमारे देश में आने वाली हैं और ये street child cricket world cup में दोस्तों हिस्सा लेने वाली हैं। तो इस बात को आप लोग यहां पर दोस्तों ध्यान रखिएगा, बहुत जरूरी बातें हैं। क्या करेगा ये पार्टनरशिप को दोस्तों क्या करेगा, ऐड करेगा। जो हमारी स्ट्रीट चाइल्ड यूनाइटेड है और सेव the children है, इनके बीच में जो कोलैबोरेशन है दोस्तों उसको बढ़ाएगा और साथ ही साथ जो वर्ल्ड बैंक है, जो आई सी सी है और जो ब्रिटिश हाई कमीशन है, उनके बीच में भी कोलैबोरेशन दोस्तों बढ़ेगा ताकि इनके लिए और भी अच्छे काम हो सके। जो स्ट्रीट क्रिकेट वर्ल्ड है, जो street child cricket world cup है दोस्तों, इसके लिए और भी काम हो सके। तो ये सभी लोग यहां पर दोस्तों क्या करेंगे, कोलैबोरेशन में रहेंगे। जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहां पे है। वर्ल्ड बैंक का नाम यहां पर आया है तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर दोस्तों कहां पे है, तेजी से मुझे बताइए। और कौन सी भारतीय ऐसी हैं जो वर्ल्ड बैंक में एक अधिकारी की पोस्ट पर दोस्तों पोस्टेड हैं, जल्दी से उनका नाम बताइए। पहले वर्ल्ड बैंक का दोस्तों मुझे बताइए कि कहां पे उसका हेडक्वार्टर है और उसके बाद दोस्तों बताइए कि वर्ल्ड बैंक में जो एक भारतीय अधिकारी हैं उनका नाम दोस्तों क्या है। इसका मुझे तेजी से आप लोग आंसर जरा दे दीजिए, बहुत ही तेजी से आंसर इसका देंगे सभी लोग। जल्दी से बताइए वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहां पे है। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वॉशिंगटन में हेडक्वार्टर है और अंशुला कांत जो हैं वो दोस्तों इस समय वर्ल्ड बैंक की क्या है, एम डी हैं और सी एफ ओ यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर भी दोस्तों यहां पर हैं। ये बात दोस्तों आप सभी को यहां पर समझ में आ गई होगी। चलिए अगली न्यूज की बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट न्यूज देखिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। नेक्स्ट न्यूज है, भारत जो है दोस्तों वो अभी U N E C O S O C की चार बॉडीज का मेंबर बन गया। जी हां, ई सी ओ एस ओ सी ये क्या है, यूनाइटेड नेशन की एक संस्था है। नाम क्या है इसका, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल। जी हां, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल ये दोस्तों इसका नाम है, इकोनॉमिकल एंड सोशल काउंसिल। ये तीन वर्ड से मिलकर बना है, इकोनॉमिकल एंड सोशल काउंसिल दोस्तों है जो विश्व भर में जो सामाजिक और आर्थिक मुद्दे हैं उनके लिए दोस्तों काम करता है। इसी की चार एजेंसीज हैं जिनका दोस्तों भारत क्या बन गया है, मेंबर बन गया है। इनका दोस्तों क्या बन गया है, सदस्य दोस्तों बन गया है। कौन कौन सी ये चार बॉडी जरा ये इनको भी ध्यान में देखिए। सबसे पहली है committee on economic social and cultural rights, दूसरी है कमीशन फॉर सोशल डेवलपमेंट, तीसरी है committee on non governmental organisation और तीसरी है commission on science and technology for development. दोस्तों ये इन चार बॉडीज का दोस्तों जो है भारत यहां पर मेंबर बना है, इसको आप लोग यहां पर ध्यान में रखिए। ये सारी बातें आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। यहीं से ऐसे क्वेश्चन आएंगे कि बताइए किन बॉडीज का मेंबर भारत बना है, किन का नहीं बना है। ऑड वन आउट दोस्तों आपसे चूज करने के लिए यहां पर पूछ सकता है, तो इसका दोस्तों आप लोग यहां पर मतलब ध्यान रखिएगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों एक खबर आप सभी के लिए हो जाती है, ठीक है ना। चलिए तो ये कुछ खबरें थी दोस्तों जो हमने यहां पर पढ़ी हैं आप सभी के लिए। ये सारी खबरें दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट हैं आप सभी के लिए, इन खबरों को याद रखिएगा। और साथ में एक और खबर है दोस्तों, वो छोटी सी खबर है कि मनोज सोनी जो हैं इनको दोस्तों यूपीएससी का चेयरमैन बना दिया गया। जी हां, जो हमारा यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है इसका चेयरमैन जो है दोस्तों वो मनोज सोनी को बना दिया गया है, जिन्होंने प्रदीप कुमार जोशी को दोस्तों सक्सीड किया है। प्रदीप कुमार जोशी हमारे पहले जो इसके जो मेंबर थे, पहले चेयरमैन थे, उनकी जगह पर दोस्तों मनोज सोनी को यहां पर बना दिया गया है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का दोस्तों चेयरमैन। ये आपको ध्यान करना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर बात करें यूनियन सर्विस कमीशन जो बना था वो उन्नीस सौ छब्बीस में दोस्तों बनाया गया था, इसको भी आप लोग यहां पर ध्यान कर लीजिए। मकसद वही है, हमारे देश में जो सिविल सर्वेंट होते हैं, जो हमारे नागरिक अधिकारी होते हैं, उनको चुनने के लिए ये दोस्तों परीक्षाएं कराता है यूपीएससी। और दोस्तों संवैधानिक एक संस्था है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। यूपीएससी जो है वो एक प्रकार की संवैधानिक संस्था दोस्तों यहां पर है, इस बात का आप ध्यान यहां पर रखिएगा। तो ये दोस्तों खबरें थी आज की जो मैंने आपको सभी बताई हैं, सारी खबरें आपको समझ में आई होंगी। और लास्ट में एक बार फिर से आपको बता रहा हूं कि भैया इस परेशानी को इस परेशानी को दूर करने के लिए बैच दोस्तों ज्वाइन कर लेना। जो यूपी पीसीएस की आपकी तैयारी की दोस्तों कहानी है, जो यूपी पीसीएस का रिवीजन की आपकी परेशानी है, इन सबको दोस्तों ध्यान में रखकर इस बैच को आप ज्वाइन कर लेना। यूपी पीसीएस का महापैक दोस्तों मिलेगा आपको यहां पर हमारी वेबसाइट पर, सीधे जाइए और यूपी पीसीएस का महापैक सर्च कीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे रखा है, वहां से आप सीधे ही दोस्तों इस कोर्स पर पहुंच जाएंगे। कोड का इस्तेमाल करिएगा वाई फाइव जीरो एट और यहां से आपको दोस्तों फिर बैच पड़ जाएगा ये अठारह सौ उनतालीस दशमलव सात सात रुपए का, मात्र इतने रुपए का दोस्तों आपको बैच मिल जाएगा। सारी परेशानियों का हल दोस्तों हो जाएगा। इतनी बात दोस्तों खत्म करके आज के लेक्चर को यहां पे ओवर करता हूं दोस्तों। मिलूंगा दोस्तों नेक्स्ट क्लास में नए समुंदर के साथ, जिसमें फिर दोस्तों हम लोग गोते लगाएंगे और अपने लिए ढूंढेंगे करंट अफेयर के बहुत जबरदस्त मोती जो हमारे एग्जाम में दोस्तों हमारा स्कोर बढ़ाएंगे। करंट अफेयर की हर चुनौती दोस्तों अब होगी खत्म, क्योंकि अब दोस्तों यहां पर मैं शुभम अग्रवाल आप सभी के लिए लेके आ रहा हूं दोस्तों करंट अफेयर। तो बिल्कुल दोस्तों जुड़े रहें और बने रहें दोस्तों हमारे लेक्चर के साथ। चलिए आज के इस लेक्चर को ओवर करेंगे, मिलेंगे दोस्तों आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए विदा लूंगा। आप सभी लोग खुश रहिए, सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए, मेहनत करते रहिए, हमेशा ऊर्जाओं से भरे रहिए और दोस्तों आलस्य से हमेशा दूर रहिए। चलिए आप सभी को मेरा नमस्कार, आप सभी को मेरा जय हिंद।